नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पर। तो साथियों, lekhpal भर्ती परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जितने भी उम्मीदवारों ने lekhpal परीक्षा दी है और जो रिवाइज्ड answerkey का वेट कर रहे हैं, उनके लिए ऑफिशियल खबर है कि revisedanswerkey अब जो जारी होगी वो अक्टूबर के माह में होगी। कब होगी? अक्टूबर मंथ में ये revisedanswerkey आपकी जारी होगी प्रथम सप्ताह में, ठीक है। ये ऑफिशियल खबर बता रहा हूँ आपको। और साथियों, जिन साथियों के भी 70 से लेकर 80 के बीच में मार्क्स बन रहे हैं, उनकी चिंताएँ बहुत ज़्यादा हैं। उनको रात में नींद तक नहीं आती कि हमारा होगा कि नहीं होगा, क्या करें क्या नहीं करें, समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो साथियों, कल मैंने मतलब एक वीडियो बनाया था किसके ऊपर, कट ऑफ के ऊपर, और कट ऑफ मैंने एक्यूरेट बताई है, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जा सकती। मैंने यूपीएसआई और यूपी बीडीओ का रेफरेंस लेकर आपको समझाया है कि इतना कट ऑफ जो बता रहे हैं ना, पिचासी नब्बे अस्सी, ये कट ऑफ नहीं जाएगी किसी कीमत पर। आपको कट ऑफ मुश्किल से मुश्किल पचहत्तर से अठहत्तर के बीच में जाएगी, जो मैंने बता दिया है। जनरल की बता रहा हूँ, कैटेगरी में तो और डाउन जाएगी, ठीक है। जैसे पीएच है, जो पी एच है, फिजिकल हैंडीकैप हो गए, एक्स सर्विसमैन हो गए, उनकी तो पचपन से लेकर पैंसठ तक के बीच में कट ऑफ जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी, ठीक है। तो आप एक बार उस वीडियो को जरूर देखें, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा, ठीक है साथियों। तो ये हो गया। अब देखो साथियों, एक मैंने एक लाइन लिखी है, आपको मालूम पड़ जाएगा इसका। यदि lekhpal में नौकरी चाहिए तो तैयारी बनाए रखो। सीधी बात यह है कि किसी भी भर्ती का यूपी के कोई भरोसा नहीं है, कब भर्ती में क्या हो जाए, कब भर्ती कैंसिल हो जाए, क्या हो जाए। तो अब अगर आपको नौकरी चाहिए सरकारी, तो आप अपनी तैयारी को बरकरार रखें। देखो, जब अगर तुम इसी पे बने रहे कि हमारा तो हो जाएगा, हमारे अच्छे नंबर आ रहे हैं, अगर इसमें बाई चांस नहीं हुआ, कट ऑफ थोड़ा हाई चला गया, तो साथियों क्या करोगे? तो आपको ऐसा धक्का लगेगा, इसका कोई जवाब नहीं। इसलिए अपनी तैयारी को बरकरार रखो, अगर ये नहीं तो कोई और नौकरी तो आपको मिल ही जाएगी अगर आपकी तैयारी बहुत अच्छी है तो, ठीक है साथियों। तो इसके चक्कर में मत पड़ो और हाथ पे हाथ रख के मत बैठो और रोजाना कट ऑफ का वीडियो मत देखो, कोई फ़ायदा नहीं है। अगर ज़्यादा वीडियो देखो कट ऑफ पर, कट ऑफ का, तो कन्फ्यूज हो जाओगे बहुत ज़्यादा आप, ठीक है, और डिप्रेशन में चले जाओगे सो अलग, ठीक है। तो इसके चक्कर में मत पड़ो, बस आप अपनी तैयारी को, प्रिपरेशन को बरकरार रखो, पैट दो अच्छे से, अगली भर्तियों की, अगली भर्तियां देखो, ठीक है साथियों। अब देखो, जिस व्यक्ति के भी, जिस अभ्यर्थी के भी, जिस छात्र छात्रा के भी पैंसठ प्लस, जैसे मैंने कैटेगरी में बताया, जैसे पीएच है या एक सर्विसमैन है, जिसके पैंसठ बन रहे हैं ना नंबर, पैंसठ प्लस आ रहे हैं, एस सी एस टी के तुम्हारा पैंसठ से सत्तर के बीच में, ओबीसी का चौहत्तर से पचहत्तर छिहत्तर के बीच में, जनरल का अठहत्तर अठहत्तर तक और ईडब्ल्यूएस का चौहत्तर तक नंबर आ रहे हैं, तो आपका निश्चित तौर पे आप डॉक्यूमेंट बनवा लीजिए, तैयार कर लीजिए। दिसंबर में इसका हंड्रेड परसेंट DV होने वाला है, नवंबर लास्ट में या दिसंबर फर्स्ट वीक में इसका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है साथियों। तो ये ऑफिशियल में एकदम यूपी ट्रिपल एस सी के ऑफिस की न्यूज़ बता रहा हूँ कि ये इस पर बहुत तेज़ी से काम चल रहा है। किसका?
तुम्हारा कॉपी चेक होने लगेंगी, ठीक है। और इसका क्या है, इसका जो रिवाइज्ड answerkey है अक्टूबर में आ जाएगी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए DV होगा तुम्हारा दिसंबर में। आप अपने डॉक्यूमेंट तैयार करवा लीजिए, ठीक है साथियों। और जिसका भी साथी का जिससे कम नंबर है वो साथी अगले पैट की तैयारी करे और अगली भर्तियों की तैयारी करे, बहुत अच्छा करेगा, ठीक है। इसके चक्कर में ना पड़े और आगे भर्तियों की तैयारी करे, आगे भविष्य है बहुत कुछ है आगे, ठीक है साथियों, धन्यवाद।